आप लोग अपनी स्क्रीन पर फोटो देखकर समझ गए होंगे कि आज हम लोग गोवा के मुख्यमंत्री pramod sawant के बारे में बात करने वाले हैं, इनकी कहानी देखने वाले हैं। कुछ और पिक्चर आप लोग देख लीजिए। ये आप देखिए इनका परिवार है और आप देखेंगे कि ये आरएसएस से भी जुड़े रहे हैं, राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ से भी जुड़े रहे हैं। और भारतीय जनता पार्टी में आप लोग अभी बड़े-बड़े जो भी नेता देखेंगे ना, वो पहले आरएसएस में भी रहे हैं। और एक बार गोवा को देखना है तो देखिए हमारा प्यारा भारत है, इसमें आप लोगों को गोवा देखने को मिलेगा। ये है आपका गोवा। ये आप देखिए कि पणजी इसकी राजधानी, इसकी सीमा महाराष्ट्र से लगती है और कर्नाटक से लगती है। 19 दिसंबर 1961 में भारत में शामिल किया गया था इसे और 30 मई 1987 को इसे राज्य का दर्जा दिया गया था। विधानसभा में आप देखें 40 सीटें हैं, राज्यसभा में एक सीट है, लोकसभा में 2 सीटें हैं। 3702 वर्ग किलोमीटर में आपका फैला हुआ है क्या गोवा, ये आप लोग याद रखिएगा। इनका पूरा नाम है डॉक्टर प्रमोद पांडुरंग सावंत, इनका पूरा नाम है। इनका जन्म 24 अप्रैल 1973 में हुआ था। इनका जन्म स्थान है बिचोलिम गोवा और इन, इनका धर्म हिंदू है। और आप देखिए क्षत्रिय मराठा है, क्षत्रिय मराठा है। और इनके पिता का नाम पांडुरंग गोविंद सावंत, इनकी मां का नाम पद्मिनी सावंत और आप देखिए इनकी पत्नी का नाम सुलक्षणा सावंत और शिक्षिका और राजनेत्री है। इनकी बेटी है पार्थिव सावंत, इनकी बेटी का नाम है। इनकी शिक्षा की बात करें तो गंगा एजुकेशन सोसाइटी आयुर्वेदिक मेडिकल कॉलेज कोल्हापुर से इन्होंने शिक्षा ली हुई है। तिलक महाराष्ट्र विश्वविद्यालय पुणे से इन्होंने शिक्षा ली हुई है। और शैक्षिक योग्यता की बात करें तो आयुर्वेद चिकित्सा और सर्जरी चिकित्सा में स्नातक किए हुए हैं। मास्टर ऑफ सोशल वर्क में स्नातकोत्तर की डिग्री लिए हुए हैं, मास्टर डिग्री लिए हुए हैं। भारतीय राजनेता हैं और भारतीय जनता पार्टी से जुड़े हुए हैं, बीजेपी से। और बीजेपी की अगर हम लोग बात करें तो 1980 में इसकी स्थापना हुई थी और पहले अध्यक्ष अटल बिहारी वाजपेयी साहब थे। आप देखेंगे इनकी राजनीतिक यात्रा की बात करें तो 2008 में सांगली से इलेक्शन लड़ने के लिए प्रस्ताव आया, जिसके लिए इन्होंने अपनी डॉक्टरी को छोड़ा और सांगली के लिए कांग्रेस के अपोजिट चुनाव लड़ा, लेकिन इस चुनाव में इन्हें हार का सामना करना पड़ा। अगस्त 2012 में वो Goa succession special notaries and inventory proceeding bill के सिलेक्ट में कमेटी के सदस्य बनते हैं। मार्च 2012 में गोवा राज्य की छठी विधानसभा के सदस्य बनते हैं। और अगर आपको विधानसभा का सदस्य बनना है तो आपकी उम्र कम से कम 25 साल होनी चाहिए, अधिकतम उम्र की सीमा नहीं रखी गई है। इनका चुनाव डायरेक्ट जनता यानी कि मतदाताओं के द्वारा होता है।
और आप देखते हैं अगर आपकी उम्र 18 साल हो चुकी है तो वोटर सूची में आपका नाम जुड़ चुका होगा, आप लोग वोट डालने भी जाते होंगे। और चुनाव आयोग करवाता है चुनाव, इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया, भारतीय निर्वाचन आयोग एक संवैधानिक संस्था है। संविधान के अनुच्छेद 324 के तहत इसकी स्थापना की बात की गई है। और आप देखें 25 जनवरी 1950 में इसकी स्थापना हुई थी और सुकुमार सेन पहले मुख्य चुनाव आयुक्त थे और नई दिल्ली में इसका हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा। 2012 से 2014 तक उन्होंने प्राक्कलन समिति के अध्यक्ष के रूप में काम किया। साथ ही उन्होंने विशेषाधिकार समिति के सदस्य के रूप में भी काम किया। अगस्त 2014 में उन्हें गोवा स्कूल शिक्षा संशोधन विधेयक सदस्य के रूप में चयनित किया गया। 2014 से लेकर 2015 तक उन्होंने याचिका समिति सदस्य के रूप में काम किया। 2012 से 2016 तक बजट समिति के सदस्य अध्यक्ष रहे। 2016, 2014 से 2016 तक सार्वजनिक उपक्रम समिति सदस्य समिति के सदस्य भी थे। और अगस्त 2016 में उन्हें गोवा के कर्मचारी चयन आयोग के विधेयक के अध्यक्ष पद पर नियुक्त किया गया और मार्च 2017 में गोवा राज्य की सातवीं विधानसभा के सदस्य बने। फिर गोवा के मुख्यमंत्री मनोहर पर्रिकर के निधन के बाद 19 मार्च 2019 को pramod sawant ने गोवा के तेरहवें मुख्यमंत्री के रूप में शपथ ली। 2022 के विधानसभा चुनाव में प्रमोद, pramod sawant सांखली विधानसभा क्षेत्र से चुनाव लड़ा इन्होंने और दोबारा जीते। यहाँ से उन्हें जीत हासिल हुई और pramod sawant के नेतृत्व में भाजपा ने गोवा में धमाकेदार जीत हासिल की और भाजपा ने फिर से pramod sawant को गोवा के चौदहवें मुख्यमंत्री के रूप में चुना। तो वर्तमान में ये गोवा के मुख्यमंत्री हैं। आगे किस तरह का सफर रहेगा ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा। इसके लिए सबसे अच्छी बात है कि आजकल आप लोग सोशल मीडिया पर एक्टिव हैं, डिजिटल इंडिया से जुड़े हुए हैं, स्मार्टफोन है, तो सबके बारे में आगे आप लोग जानकारी रखे रहते हैं। ये मुख्यमंत्रियों की श्रृंखला चल रही है, इसमें सभी मुख्यमंत्रियों के बारे में हम लोग एक एक करके बात करते रहेंगे। और किसी के बारे में जानने की दिलचस्पी आप लोगों की है तो नाम उसका आप लोग बता सकते हैं।